हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? और बात करेंगे Salaar की। Salaar पे बड़े एलिगेशन लग रहे हैं और वो एलिगेशन है, वो आरोप ये है कि Salaar जो है साल 2023 की सबसे बड़ी फिल्म जिसने बॉक्स ऑफिस के रिकॉर्ड ध्वस्त कर दिए हैं, तोड़ दिए हैं, Sharukh Khan की फिल्म से बहुत आगे चल रही है, वर्ल्ड वाइड कलेक्शन जो है बहुत शानदार है। 400 पीसी के बड़े एलिगेशन लग रहे हैं। ये एक बड़े आरोप है एक बड़ी फिल्म पर। जी हाँ, 6 दिन की रिलीज का डेटा तो मैं आपसे शेयर करूंगी ही, लेकिन आपको ये बता दूं कि एलिगेशन ये है, कहा यह जा रहा है कि कुछ इस तरीके से प्लान किया जा रहा है, ये दिखाया जा रहा है कि सारे जो सिनेमा हॉल है वो बुक है Prabhas की फिल्म आ, Salaar से और ये बड़ी कमाई कर रही है। कहा यह भी जा रहा है जो कमाई के डेटा शेयर किए जा रहे हैं वो फेक है कहीं ना कहीं। लेकिन क्या इससे पहले ये सवाल कभी उठाया गया है जब दूसरी कई फिल्में हिट हुई हैं, सुपर डुपर हिट हुई हैं, वर्ल्ड वाइड जिन्होंने कमाया है, क्या कभी ये सवाल तब उठाया? लेकिन अभी नहीं उठा रहे हैं। हालांकि जो एक्स है, ट्विटर है, वहां पर जाकर कई लोगों ने वीडियो जरूर पोस्ट किया है, जो सुबह के जो शोज थे, जो बुक थे, जो पूरी तरीके से फुल थे, वो दिखाने की कोशिश की गई थी कि देखिए ये खाली है। हो सकता है वो सच हो, लेकिन यहां पर फाइट कुछ और नजर आती हुई एक तरह से दिख रही है। यहां पर अगर ये कहा जाए, अगर हम इस बात को इस तरीके से लें कि एक बेहतरीन फिल्म जो है बेहतरीन तरीके से कमा रही है, आ, लेकिन इसके बाद जो है यहाँ पर एक बड़े एलिगेशन Salaar पर लग रहे हैं कि ये तो फेक कमाई है। लेकिन क्या ये वाकई फेक कमाई है? क्या इस पे वाकई सवाल इस तरीके से उठाने चाहिए कि ये फेक कमाई है? Sharukh Khan के फैंस जो हैं वो बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं। क्या ये भी इसके पीछे एक रीज़न हो सकता है, एक कारण हो सकता है कि जो Sharukh Khan के फैंस हैं खासतौर पर वो ये सवाल उठा रहे हैं कि Prabhas की फिल्म जो है वो इतनी ज़्यादा कमाई कर रही है, तो क्या हम इस बात को इस तरीके से नहीं ले सकते हैं कि एक बेहतरीन फिल्म कमाई कर रही है और इस साल अगर देखा जाए Sharukh Khan की अगर 3 फिल्मों ने कमाल किया है तो कई और दूसरी फिल्मों ने भी कमाल किया है। अभी कुछ दिन पहले ही एनिमल रिलीज हुई थी, वो भी सुपर डुपर हिट रही है। गदर 2 ने बहुत ज़्यादा कमाल किया था और अब अगर देखा जाए तो Sharukh Khan की एक बार फिर से Dunki है और यहाँ पर जो है Prabhas की Salaar. तो मुझे ये लगता है कि जब बहुत ज़्यादा कलेक्शन हो रहा है फिल्मों का और 2023, 2023 में हमने देखा कि कई बेहतरीन फिल्में यहाँ पर आई हैं, तो इस तरीके से सोचना शायद ठीक नहीं होगा। थोड़ा सा हमें पॉजिटिव होने की जरूरत है। चलिए अब आपको बता देती हूँ Salaar का डेटा क्या है बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन का। अगर Salaar का टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन देखा जाए तो पहले दिन 90 करोड़, दूसरे दिन 56 करोड़, तीसरे दिन 65 करोड़, चौथे दिन करीब 50 करोड़, पांचवें दिन जो है वो 25 करोड़, छठे दिन 16 करोड़ और अगर टोटल देखा जाए तो ये 300 करोड़ का आंकड़ा पार करने वाली है फिल्म। और वर्ल्ड वाइड अगर देखा जाए तो 450 करोड़, यानी कि Salaar जो है सबको पीछे यहाँ पर छोड़ रही है। लेकिन Salaar के साथ साथ कंट्रोवर्सी भी यहाँ पर जुड़ती नजर आ रही है। तो देखा आपने, Salaar जो है 6 दिन में कमाल की कमाई कर रही है, लेकिन इस पर यह सवाल उठाए जा रहे हैं कि ये कमाई फेक है।
लेकिन क्या ये सवाल वाकई वाजिब है? हमें इस तरह से नहीं सोचना चाहिए कि जो फिल्में हैं, बॉलीवुड की जो फिल्में हैं, इंडिया की जो फिल्में हैं, वो बेहतरीन कमाई कर रही हैं, वो बेहतरीन स्टोरीज लेकर आ रही हैं और लोग जो है वो सिनेमा हॉल तक खींचे चले आ रहे हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर लें।